नमस्कार, आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप सुनने जा रहे हैं अंधी बुढ़िया माँ और भगवान गणेश की कहानी। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक बुढ़िया माँ रहती थी। उसकी आंखों से लगभग ना के बराबर दिखाई देता था। बुढ़िया के परिवार में वह खुद साथ में बहू बेटा रहते थे। टूटी फूटी घास फूस की झोपड़ी थी। घोर गरीबी के बीच छोटे मोटे काम करके वे लोग किसी तरह अपना गुजर बसर करते थे। अंधी बुढ़िया माँ Ganeshji की बहुत बड़ी भक्त थी। दिन रात ईश्वर के ध्यान में लगी रहती। नित्य नियम से आरती, वंदना, अर्चना, पूजा करती और प्रत्येक गणेश चतुर्थी के दिन व्रत रखती थी। रात्रि में चंद्रमा को अर्घ देकर ही अन्न ग्रहण करती थी। उसका सारा जीवन बस अपने इष्ट देव के भजन में ही बीता था। वह हमेशा कहती रहती, गणपति की सेवा मंगलमेवा। Ganeshji अंधी बुढ़िया की भक्ति से बहुत प्रसन्न हो गए और बुढ़िया माँ के दर्शन देकर बोले, मैं तेरी भक्ति से बहुत प्रसन्न हूँ, तुम्हें एक वर देता हूँ, जो चाहे मांग लो। बुढ़िया माई का पूरा जीवन घोर गरीबी में बीता था, फिर भी उसमें गजब का संतोष था। माँ ने Ganeshji से कहा, आपके दर्शन हो गए, मेरे सारे मनोरथ पूरे हो गए, मुझे कुछ नहीं मांगना। Ganeshji मंद मंद मुस्काते हुए अपनी परम भोली भक्त से बोले, आज मैं थोड़ी जल्दी में हूँ, कल शाम को मैं फिर आऊंगा, तब अपना वर मांग लेना। ऐसा कहकर गणपति अंतर्ध्यान हो गए। अंधी बुढ़िया माँ की जैसे ही नींद से जागी, उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि सचमुच भगवान ने उसे दर्शन दिए। लेकिन उसके पास गहरी आस्था का बल था, इसलिए अविश्वास का कोई कारण ही नहीं था। वह सबसे पहले गिरती पड़ती अपने बेटे के पास पहुंची और हाफते हाफते उसे सारी बात बता दी। बेटे को माँ की बात पर यकीन नहीं हो रहा था, पर माँ की अटूट भक्ति पर उसे परम विश्वास था। बेटा अपनी माँ से बोला, माँ, भगवान से बहुत सारा धन मांग ले, जिससे हमारी निर्धनता सदा सदा के लिए दूर हो जाए। पास में बैठी बहू माँ बेटे का सारा वार्तालाप ध्यान से सुन रही थी। सास के पास आकर उसने बड़े उत्साह से मधुर स्वर में कहा, माँ जी, आप हर समय करती रहती हो, बच्चों के बिना घर सुना सुना लगता है, आप बप्पा से पोता मांग लो। अंधी बुढ़िया माँ सोच में पड़ गई, बेटे की बात मानूं या बहू की। काफी देर सोच विचार करते हुए अनमनी सी रही। दोपहर का खाना खाने के बाद वह पड़ोस में बतियाने के लिए चली गई। बातों बातों में बुढ़िया माई ने अपनी सारी रामकथा पड़ोसियों को कह सुनाई। पहले तो उन्होंने उसका खूब मजाक उड़ाया, फिर उसे समझाते हुए बोले, माई, क्या काम के है ये माया और नाती पोते, आंखों से तो तुम्हें कुछ दिखाई नहीं देता, और कितना जीवन शेष है। ऐसा करो, तुम अपने लिए आंखें मांग लो, बिन आंखों के तो सब कुछ सुना सुना है। आंखों से सारी दुनिया उजियाली हो जाएगी और बुढ़ापा आराम से कट जाएगा। अंधी बुढ़िया माँ की उलझन अब पहले से ज्यादा बढ़ गई। उसने सोचा, पड़ोसी भी ठीक कह रहे हैं, दिखाई न देने की वजह से बुढ़िया माई भी काफी परेशान सी रहती थी।
उसे रोजमर्रा के काम पहाड़ जैसे लगते थे। क्या मांगू क्या ना मांगू, इस उपमोह में अंधी बुढ़िया माँ अपनी लकड़ी को दाएं बाएं रखते हुए अपने घर की तरफ चल दी। अपनी झुकी हुई कमर और दिखाई न देने की वजह से धीरे धीरे लठिया के सहारे लड़खड़ाते हुए वह अपनी झोपड़ी में पहुंची। बुढ़ापा, साथ में अंधापन, घोर गरीबी और सूना घर। अंधी बुढ़िया मजबूर थी, लेकिन बहुत बुद्धिमान थी। उसे लग रहा था कि सब अपने अपने मतलब की बात कह रहे हैं, किंतु कोमल हृदय होने के कारण वह किसी का दिल नहीं दुखाना चाहती थी। बेटे की इच्छा पूरी करे या बहू को खुश करे या अपना बुढ़ापा आराम से काटे, यही सोचते सोचते कब उसकी आंख लग गई उसे पता ही नहीं चला। खूब तड़के बुढ़िया माँ की जब नींद खुली तब खुशी खुशी Ganeshji के आगमन की तैयारी में जुट गई। अब बहू भी समय से पहले ही उठ गई थी। सास बहू ने मिलकर मिट्टी से घास फूस की उस झोपड़ी को लीप पोत कर चमका दिया। साफ सफाई के बाद दोनों नदी पर नहाने चली गई। वापस आकर जब Ganeshji का भोग तैयार करने के लिए सामान एकत्रित करने लगी तो उनके आश्चर्य की सीमा न रही। उन्हें अपनी झोपड़ी में छोटी सी रसोई में सब कुछ सारा सामान इकट्ठा दिखाई दिया। जिस भी चीज की उन्हें जरूरत होती वह उनके सामने हाजिर हो जाता। बड़े प्रेम और श्रद्धा के साथ लड्डू, खीर, हलवा पूरी, 7 सब्जियां, 5 रायते, कई प्रकार के चावल, पकोड़े, तरह तरह की चटनियां, अचार, पापड़, सब कुछ उन्होंने बनाकर रख दिया और सारी थाली सजा दी। हर तरफ से भीनी भीनी पकवानों की खुशबू आनी शुरू हो गई। पूरा घर खाने की खुशबू से भर गया। ऐसे में मनुष्य तो क्या, देवताओं के मुंह में भी पानी आ जाए। रसोई समेटकर उन्होंने पूजा आरती की थाली सजानी शुरू कर दी। शाम होने ही वाली थी। उनके पास गणपति का मंदिर नहीं था, बस एक पुराना लक्ष्मी गणेश वाला कैलेंडर था। उसी के सामने उन्होंने सातिया काट कर पाटला रख दिया और दिया जोत करके गणपति के भोग की तैयारी करने लगी। बुढ़िया माई गणपति भगवान की आरती गाने लगी, जय गणेश जय गणेश, और हमेशा की तरह भक्ति में पूरी तरह लीन हो गई। तभी Ganeshji फिर प्रकट हुए। अंधी माँ ने प्रेम और श्रद्धा से गदगद होकर पकवानों से भरा हुआ थाल Ganeshji के आगे रख दिया। Ganeshji ने भी उसी प्रेम के साथ एक मोदक उठाकर अपने मुंह में रख लिया और बोले, पार्वती माँ के हाथ से बने भोजन की याद आ रही है। Ganeshji ने भरपेट खाना खाया और मजे की बात, पकवान दूने चौगुने बढ़ने लगे और इतना हो गया कि सारा गांव भी जीम ले तभी बच जाए। Ganeshji पूरी तरह से तृप्त होकर बुढ़िया माँ से बोले, मेरे कहे वचन के अनुसार जो चाहे सो मांग लो, जो मांगोगी वही पाओगी। बुढ़िया ने पहले ही काफी सोच विचार कर रखा था। वह अपने बेटे की बात रखना चाहती थी और बहू को भी खुश रखना चाहती थी, अपनी जरूरत को भी पूरा करना चाहती थी। अंधी बुढ़िया हाथ जोड़कर Ganeshji से बोली, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मुझे 9 करोड़ की माया दे, निरोगी काया दे, अमर सुहाग दे, नाती पोता दे, समस्त संसार परिवार का सुख दे और अंत में मोक्ष दे। Ganeshji बुढ़िया माँ की चतुराई पर हंसते हुए कहने लगे, माई तूने तो मुझे ठग लिया, लेकिन तूने जो कुछ भी मांगा है वह सब तुम्हें मिलेगा। ऐसा कहकर Ganeshji अंतर्ध्यान हो गए। हे Ganeshji, जैसी बुढ़िया माँ की इच्छा पूरी की वैसे ही सभी की करना। आशा करती हूँ आपका ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।